हेलो एवरिवन कल रात में मैंने टेलग्राम पर अल्रीड शेयर कर दिया था कि कल सुभा मैं इंपोर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में कुछ बात करने वाला हूँ तो इंपोर्टेंट चीज यह है कि मैं सोच रहा हूँ कि अब 20 सितंबर से जब आपका पीरेट अनडिसेस करोगे आरो एरो एक्जाम की तो इविल रिलाइज यू विल सी कि जोग्रफी से अच्छे खासे क्वेशन पूछे जाते हैं इंडियन और वर्ल्ड जोग्रफी बोथ सो जोग्रफी वो जीता जाएगा उसके साथ में यूपी स्पेशल भी चलाना बहुत सितंबर है तीन दिन 18.19.20 में modern history खत्म हो जाएगी बहुत से लोगों की already complete हो गई है बिकास ऐसा नहीं था कि modern history के ये topics जो बचे हुए है ये आपने कभी पढ़े नहीं थे जो भी अगले तीन दिनों में topics आने वाले हैं या जो आज का target ता already कहीं लोगों ने complete कर लिया है ब तो आपको you have to revise that ठीक है तो वो his modern history के रिक्कत आप नहीं है अब main चीज ये है कि geography का pattern समझ दो मैं यहीं पर बता दे रहा हूं आगे से फिर में जब वीडियो लाओंगा तो वो अपने आप आपको समझ में आ जाएगा जो ये जो इनसान इस वीडियो को miss कर देगा फिर उस possible हो जाता है वो बताना तो में चीज ये है कि जैसे history में आपने चीज़ों को तयार किया ancient को medieval को modern को जहां जहां उसमें जो चीज इंपोर्टेंटी मैंने शेयर किया बताया आपने उसको भेद दिया प्रॉपर आपने उसमें मेनट डाल दी लेकिन आपने अपने मोटर compilation जो आपको Mount Everest की तरह लगता था वो आपने complete कर लिया ये बात आप भी चांते हो comments में भी है तो कोई बड़ी बात नहीं है में चीज यहां से समझो जोगरफी के case में ऐसा नहीं है जोगरफी में there are few chapters there are few topics जो आपसे कभी नहीं पूछे जाते हैं बट वो दिये हुए है या उनमें से अगर suppose अगर 20 पने का chapter है उसमें से केवल 4 पने काम के तो अगर मैं आपको बोल दूँ कि यार वो 20 पने पढ़ इससे कम समय में आदे समय में आप जोगरफी को भिद्ध होगे लेकिन उसके लिए तरीका होगा और वो तरीका में share कर दूँगा तो वीडियो के थुरू में एक एक चीज बताता जाओंगा आपको कि यहां पर यह topics important है इनको पढ़ो rather than कि आप observe करना कि गटना चक्र जो ज तरा से जाओगे और तब भी कोई गारंटी नहीं है कि उसमें से जो questions हैं उनको आप एक्जाम में सही कर पाओ यह टेसरी में सही कर पाओ बट जो मैं तरीका आप शेयर करने वाला हूं उससे आप देखना कि जब आप संडे संडे टेस्ट देना शुरू करोगे तो जो जो पढ़ते जाओगे टेस्ट में नमबर आना शुरू हो जाएंगे यह होगी अनलेसिस एक्चल में कि जो चीज में बता रहा हूं उससे आपको फाइदा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है पहली चीज को यह दूसरी चीज यूपी स्पेशल में भी सेम इसी तरह से करूँगा अगर यहां पर आपको यह रिवर्स दी गई है या यहां पर आपको यह मेले दिये गए तो इन मेलों में यह पाँच मिले दिये गए इनमें यह पांच मिले जरूर बता होने चीज आपको इन से आपका या तो आंसर निकल जाएगा या इनमें से डारेक्ट क्वेश्चन आएगा तो इस तरह से मैं समझाऊंगा तो उसके वीडियो एक इट करके आते रहेंगे कि मैंने आप से पूछा था तो आपने उसमें एक्वरी किया था कि हाँ कोई भी टॉप चत्म होगी जोगर्फी को जीतना है जोगर्फी पर कभजा करना है और वहां पर जाकर करके पना जंडा फैराना है ठीक है तो जोगर्फी और यूपी स्पेशल चलेगा एक इंपर्टन चीज और बचिए वो भी बता देता हूं को कि आगे के 20 दिन का यह प्लैन है आपका क जो उसके में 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 चीज़ें हैं जिसके पास क्रॉनिकल है 50 परसेंट लोगों के पास प्रॉनिकल अग्डबल है तो वो लोग वहां से उसको कर लेंगे उनको बहुत ईजी रहेगा वह वीडियो को देख लेंगे वो तुरन जान जाएंगे कि हां ठीक है इसमें इए इम् मैंटर की कौन सी कर रहो सब में वो निवस अगर वो अच्छी मैगजीन है तो होगी और अगर अच्छी मैगजीन नहीं तो पर पढ़ने का कोई मतलब नहीं है मैगजीन क्या को लो करनी चाहिए वो मैं पहली बता चुका हूँ तो उनमें आपको वो चीज़ें मिलेंगी वहाँ पर हाइलाइट कर लो उसको पढ़ लो अगर आपके पास प्रॉनिकल नहीं है तो फिर आपको इतना करना पड़ेगा अगर आपके पास यह स्किल है कि आप फिल्टर कर सको कि 2000 फैक्ट में से कौन से 100 फैक्ट है तो फिर वो अपने आप भी कर लो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कि आपको मेरा वीडियो देखने की कोई जरूरत है यह बात को भी ऑनेस्ट में बता रहा हूं तो अगर आपको लगता है कि हां मेरे पास यह फिल्टर करने का स्किल नहीं है मैं नहीं जान पता हूं कि क्या इंपॉरी सब्सक्राइब नहीं है तो फिर आप हर चीज़ याद करोगे डिफेंस असाइस बिछले आट माईनों में कम से कम लिए तो 70-80 हो चुकी है संबिट बतानी कितनी हो चुकी है और सबकी लोकेशन अलग अलग है जी ट्वंटी में यह इतनी चीज़ें हो गई हैं चंद्रिया सब्सक्राइब कर ले गए तो मैं बता रहा हूं आप जब लोग फॉर्म भर रहे होंगे और यह पूछ रहोंगे कौन सी कोचिंग अच्छी है कौन सा पेटकॉर्स अच्छा है कौन सी स्ट्रेजिग बैस्ट होगी कौन सी बुक लिस्ट होगी जब लोग यह पूच और लड़ी लोगों ने बनाना शुरूर कर दी है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पिछले संडे को या उसके से पहले संडे को उनके नंबर टेस्ट में नहीं आ रहे थे बर जो चीजें उन्होंने फॉलोग की हैं इधर पिछले 15 दिनों में उससे उनके नंबर बनना शुरू हो गया है और यह उनकी महनत है मेरा कुछ नहीं है भाई पहले बता दे रहाँ पूरी की पूरी उन लड़कों की उन लड़कियों की महनत है उनका हाड़ वर्क है उनका डेडिकेशन इड़कों की मैंने उनको भाई कह दिया कि हां भाई यह रस्ता है इस तरह से चल लो चल के देख लो ट्राइ कर लो वो उस तरह से चले उनको उनकी महनत का असर दिख रहा है बीज दिन तुम्हारे पास है सिर्फ बीज दिन अगर तुमने महनत कल ली जोगरफी यूपी प्र ट्रेशल तुम 85-90% तैयार कर चुके होगे करेंट में गेम समझगे होगे कि पढ़ना क्या होता है और यह पूरा गेम है आगए के 20 देनी याने कि 10 अक्टूबर तक दुनिया भटक रही होगी और तो 5 सबजेक्ट तैयार करके बैठे होगे कौन-कौन से quality environment पहले ही कर ठीक है मैं बैठाओ यहां पर मैं फैक्स बताओंगा उन में से आ जाएगा ठीक है लेकिन उसके लिए बेस होना स्टॉंग जरूरी था जो आपने कर लिया है बाकी का जो आपने कभी नहीं पड़े क्या आ सकता है क्या नहीं सकता है वह सब का मेरे पिछोड़ दो वह सब उनों में जोग्रफी यूपी स्पेशल और जब आपका तैयार हो जाएगा अलड़ी आपने तीन सब्जेक्ट तैयारी कर लिए तो आप पांच सब्जेक्ट तैयार करके बैठे होगे मेजर मेजर जैसे पॉलिटी इंवर्मेंट से क्वेशन नहीं आएंगे हिस्ट्री से क कुछ कुछ चीज़ें वह डूएबल है अने के बाद भी अराम से हो सकती है जनरल साइंस का भी विल्कुल सेम सीन है और जो एक्रिकल्चर और सैंसर और इनके फैक्ट है यह मैं जब रिवीजन करवाओंगा अभी आगे बहुत सारी ऐसी चीज़ें बविश्य के गरत में ज जो आपको परिशान बहुत करती है तो उनको बस ऐसे कान पकड़ा के पीछे दसीर दूँगा तो वो तुमारा ऐसी पीछे पढ़े रहेंगे लेकिन जो में में जो सब्जेक्ट थी जैसे जिए जिए जोगरफी हो गया या आपका यूपी स्पेशल हो गया हिस्ट्री हो ग जोड़ करके अगर आपने पेसप नहीं किया चीज़ों को तो जोड़ तो जाओगे लेकिन फाइदा नहीं मिलेगा कोई बच्चे बहुत आगे निकल गए हैं मतब यह पकड़ना बहुत मुश्किल होगा क्यों कि यह लोग अलग लिए डिसिप्लेन पर जा चुके हैं यह टॉप लेबल पर पहुँच चुका है कि अगर मैं किसी दिन दो टॉपिक भी देता हूं कि आज भाई आराम से दो टॉपिक पड़ो यह लोग फिर भी पंस टॉपिक पड़के जाते हैं तो यह मैं जितना बताता हूं उससे चार गुना आगे स्टूट पर भाग रहे हैं कि पुराने लोग जो अलड़ी एक दिरो मैने से या बीस मैने दिन से भी जुड़े हुए हैं क्योंकि इन्होंने अपने को लाइन पर ला दिया है कि नहीं भाई मुझे बटकना है ही नहीं मुझे इसी बार आरो यारो 2023 निकालना है बाकी दुनिया गई भाड में मुझे मत बहुत होते हैं तीज दिन अगस्के और इसके सप्टेंबर के यह पूरा गेम था वीडियो में कर दूंगा विकास मुझे अभी पांस दिन के लिए और मैं यूपी के बार रहूंगा मैं वीडियो करके जाओंगा एक के बाद एक के बाद एक के बाद ठीक है रोज एक चीज में पूरी बांदारी के साथ ऐसे करता रहूंगा जान जोग दूँगा पुरी आपको सिखाने के लिए लेकिन अगर रिस्पॉंस नहीं आएगा तो मैं रोग दूँगा तो यह असलिए मैं बार बार भोलूंगा नी आपका धरम मनता है आपकी रिस्पॉंस वीडिय हो गए आगे के लिए बबाए टेक केर पढ़ते रहो रिवीजन और बैकलॉग अगर चूटा है तो अभी टार्गेट्स कम दे रहा हूं ऐसी चीज़ें चल रही है जो आपने पढ़ रखी है यार व्यक्तिकत सत्याग रहा है बिनोगा भावे ते या जवान नेरू ते या पीछे का जो चीज़ें छूट गई है उनको आप रिवाइस करते रहो बबाए यार